Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं अभिलाष और आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे एक इंपॉर्टेंट Letter को, और ये Letter होगा Letter to friend inviting him on sister's marriage। ठीक है, ये टॉपिक आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आप इसको ज़रूर तैयार करिए और इसको आप तैयार कर सकते हो ssc chsl, cgl, MTS और अदर बैंक से रिलेटेड एग्जाम्स के लिए। और इसकी पूरी प्लेलिस्ट को ज़रूर देख लीजिएगा जिसमें आपको सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मिल जाएंगे जिसको आपको ज़रूर तैयार करना चाहिए। ठीक है, तो इसको आप एक बार ज़रूर देख के जाना, कंप्लीट प्लेलिस्ट को सारे ही मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स जो हैं इस पूरी प्लेलिस्ट में कवर कराए जा चुके हैं। राइट फ्रेंड्स, इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स आप इन बुक्स को ले सकते हो जो आपको Hindi और English दोनों में ही मिल जाएगी। यहाँ पर आपको 70 प्लस टॉपिक्स मिल जाते हैं जिनको आपको ज़रूर तैयार करने हैं, और यहाँ पर सारे topics with in word limit मिलते हैं आपको, क्योंकि मोस्टली जो बुक्स अवेलेबल है मार्केट्स में वहाँ पर विद इन वर्ड लिमिट आपको नहीं मिलेगी कोई भी बुक, और साथ ही साथ इरेलीवेंट टॉपिक भी बहुत सारे होते हैं, तो जिसमें आपको सारे टॉपिक प्रिपेयर भी नहीं कर पाते, अननेसेसरी टॉपिक भी काफ़ी सारे दिए होते हैं। तो इस बुक में आपको सारे रेलिवेंट टॉपिक ही दिए जाएंगे, आपको जितने टॉपिक तैयार करने हैं उतने ही टॉपिक दिए गए हैं। ठीक है, अननेसेसरी कोई टॉपिक नहीं है और सारे रेलिवेंट और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं। ठीक है, और सारी टॉपिक्स यहाँ पर आपको विद इन वर्ड लिमिट के साथ साथ लेटेस्ट पैटर्न पर बेस मिलेंगे, सारे इंपॉर्टेंट एसेस कराए जा चुके हैं इस बुक में, तो आप ज़रूर इसको तैयार कर सकते हो। और एक बार अगर इस बुक से आप तैयार कर लेते हो तो अलग से कुछ आपको तैयार करने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। ठीक है, बस इतना आप तैयार कर लो जितना इस बुक में दिया गया आपको। ठीक है, और लोएस्ट कॉस्ट में बुक आपको मिल जाएगी, एडिशनल 30% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिस्काउंटेड रेट्स में बुक्स को ले सकते हो। राइट, अपने एग्जाम के हिसाब से ssc cgl, chsl, SSC, JST या फिर आईपीएस पीओ के लिए, राइट, और अपनी तैयारी को और भी बढ़िया तरीके से कर सकते हो। राइट, तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं अच्छी क्लास। क्वेश्चन दोस्तों इस तरह से आपको मिलेगा कि your name is Rajendra Himanshi, living at 45/32 Brahmnagar, New Delhi. Write a letter to your friend inviting him to the wedding of your sister Pooja. ठीक है, अब देखो यहाँ पर इस क्वेश्चन में आपको सारी रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन दी है जो आपको क्वेश्चन में लिखने में, आंसर लिखने में इंपॉर्टेंट होगी। ठीक है, जैसे आपका नाम दिया गया है, आपका एड्रेस दिया गया है, आपको टॉपिक बता दिया गया है कि सिस्टर की marriage के रिगार्डिंग आपको फ्रेंड को लिखना है, और साथ ही साथ सिस्टर का नाम भी दे दिया गया है। ठीक है, तो अलग से आपको इमेजिनरी कुछ नहीं लिखना पड़ेगा, सब कुछ जो चीज़ दी गई है उसको ही आपको लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो अब आप इसको लिखोगे कैसे, बेस्ट पॉसिबल वे में, क्या बेस्ट तरीका होगा इसको लिखने का, ये देख लेते हैं। तो फॉर्मेट से सबसे पहले शुरुआत करेंगे। अब ये बात आप समझ लो, ये आप Letter किसको लिख रहे हो या फ्रेंड को लिख रहे हो। ठीक है, जब भी आप किसी फ्रेंड को लिखोगे या अपने फैमिली मेम्बर को लिखोगे तो ये सारे लेटर्स जो बनते हैं ये होते हैं आपके इनफॉर्मल Letter। ठीक है, अनौपचारिक पत्र बोलते हैं। और ये अनौपचारिक पत्र जो होंगे उसको लिखने का फॉर्मेट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो उसी तरह से यहाँ पर रहेगा, ठीक है। तो फॉर्मल Letter इनफॉर्मल Letter में दोनों में फ़र्क होता है, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, वो आप देख लेना अगर आपको कंफर्म नहीं है कि कौन सा फॉर्मल Letter होता है कौन सा इनफॉर्मल Letter होता है, ठीक है, तो वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं इनफॉर्मल Letter है ये और इसको कैसे लिखना है, इसका फॉर्मेट क्या रहेगा, सारा चीज़ देख लेते हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर आप एड्रेस से शुरुआत कर सकते हो, जो भी आपको एड्रेस दिया है कि forty five oblique thirty two Brahmanagar New Delhi, ठीक है, आपको एड्रेस दिया आपने लिख लिया। उसके बाद आपको करेंट डेट लिखनी होगी, जो भी करेंट डेट होगी वो आप डेट लिख सकते हो यहाँ पर, जैसे twenty third January two thousand twenty one जो करेंट डेट है वो मैंने डाल दी यहाँ पर। इसके बाद आप देखो फ्रेंड का नाम नहीं दिया है तो आप सीधे डियर फ्रेंड से स्टार्ट करोगे। अगर फ्रेंड का नाम दिया होता तो उस नाम को आप यहाँ पे रख सकते थे, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आपको फ्रेंड का नाम दिया है तो डियर आपको जो फ्रेंड का नाम है वो लिखोगे, अगर नाम नहीं दिया तो केवल डियर फ्रेंड करके लिखना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर कॉमा जरूर लगाना है, कॉमा लगाना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। उसके बाद आप शुरुआत करोगे इस टॉपिक की बताते हुए कि I am quite well here and you will also you will be glad to know that the marriage of my sister Pooja is going to be held on 29 January 2021, ठीक है। अब यहाँ पर पहले तो आपने हलचल बता दी कि मैं अब यहाँ पर बढ़िया हूँ, ठीक हूँ, और तुम्हें ये जान के बहुत खुशी होगी कि मेरी सिस्टर की marriage है, ठीक है। कब होने वाली है? 29 जनवरी 2021 को, ठीक है। डेट अपने हिसाब से आप लिख सकते हो, जो भी करेंट डेट होगी उससे बढ़ा के थोड़ा सा लिखना पड़ेगा आपको, क्योंकि उसी दिन वो नहीं पहुँच पाएगा, आपको पहले से Letter लिखना पड़ेगा, है ना। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो डेट होगी वो थोड़ा आगे की आपको देनी है कि जो भी जब आपकी marriage होगी सिस्टर की वो थोड़ा बाद में होने वाली है, ठीक है। तो जैसे ट्वेंटी थर्ड आज की डेट डाली है तो ट्वेंटी नाइन डाल दी यहाँ पर जो marriage की डेट है, राइट। इसके बाद देखो I am also sending a formal invitation card to you, यानी मैं आपको एक इनविटेशन कार्ड भी भेज रहा हूँ, ठीक है। तो ये भी आप यहाँ पर बता सकते हो इस तरह से कि इनविटेशन कार्ड भी भेज रहा हूँ और शादी जो है उनतीस जनवरी 2021 को है, राइट। तो शुरुआत इस तरह से आप कर लोगे, ये आपका इंट्रोडक्टरी पैरा होगा। उसके बाद नेक्स्ट पैरा से आप बाकी की डिटेल्स दोगे, जैसे कि the bridegroom is an inspector in the central excise and customs, ठीक है। यानी जो ब्राइड ग्रूम है वो क्या इंस्पेक्टर है सेंट्रल एक्साइज और कस्टम में, right. The marriage party will arrive at Delhi and the reception will be held in the community hall which is very close to our residence, ठीक है। अब यहाँ पर बता सकते हो जो marriage पार्टी जो होगी वो दिल्ली में होगी और रिसेप्शन जो होगा वो कम्युनिटी हॉल में होगा। अब देखो यहाँ पर आपको पता तो है नहीं किस जगह पे होना है, ना ही क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब सिंपली कम्युनिटी हॉल डाल सकते हो। अब कम्युनिटी हॉल कहाँ पर है ये आपको नहीं बताया गया, ठीक है। तो आप उसी हिसाब से अपना अपने हिसाब से लिख दोगे कि कुछ इमेजिनरी भी ना डालना पड़े और आप उसको जो भी लिखना चाह रहे हो उसको एक्सप्रेस भी लिख लो, कोई नाम वगैरह नहीं डालना है, ठीक है। सिंपली लिख दोगे कम्युनिटी हॉल में, ठीक है, which is very close to our residence, यानी जो हमारे घर के बहुत करीब है, बहुत नज़दीक है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर आप लिख दोगे इसके बारे में। उसके बाद देखो I am inviting you not only on behalf on my behalf but also on behalf of my parents, ठीक है, यानी कि मैं आपको केवल अपने बिहाफ पे ही नहीं, अपने पेरेंट्स के बिहाफ पे ही इनवाइट कर रहा हूँ, मतलब मेरे पेरेंट्स भी चाहते हैं कि आप आओ, right. They have ask that you should bring your sister also along with you, यानी कि मेरे पेरेंट्स ने ये भी मेरे से बोला है कि आप अपने सिस्टर्स को लेके आओ, ये बोलने को कहा है, ठीक है, मतलब आप तो आओगे ही, अपनी सिस्टर को भी लेके आओगे साथ में, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आप थोड़ा फ्रेंडली होके बात कर सकते हो, लिख सकते हो यहाँ पर, right. You must reach before time the arrival of the marriage party, ठीक है, यानी कि आपको जो है जो टाइम, जो डेट है उससे पहले थोड़ा सा आना पड़ेगा, टाइमिंग से पहले थोड़ा सा आना पड़ेगा marriage पार्टी के लिए, राइट। उसके बाद देखो, my I request you to attend the marriage ceremony along with your parents and your sister. तो आप फाइनली लास्ट पर हमें आप इस तरह से रिक्वेस्ट करते हुए लिख सकते हो कि I request you to attend marriage ceremony, यानी marriage सेरेमनी को जरूर अटेंड करें और अपने पेरेंट्स और सिस्टर को भी साथ में लेके आएँ, right. I will be overwhelmed by your presence, यानी मैं आपकी प्रेजेंस से बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाऊंगा, मतलब बहुत ही ज़्यादा खुश होऊंगा, मुझे बहुत प्रसन्नता होगी, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आप लिख सकते हो। उसके बाद आगे आप लिख सकते हो I know you will not disappoint us, यानी मुझे पता है आप हमें डिसअपॉइंट नहीं करेंगे, निराश नहीं करेंगे, मतलब आप ज़रूर आएंगे, ठीक है। उसके बाद hope to meet you soon, अब इस तरह से आप आशा कर सकते हो कि जल्द ही मिलेंगे, hope to meet you soon. और उसके बाद योर फ्रेंड, क्योंकि आप फ्रेंड हो तो आप सिंपली लिख सकते हो योर फ्रेंड, जो भी नाम दिया गया है आपको वो आप नाम लिख दोगे। अगर आप बॉय हो तो राजेंद्र लिखोगे, अगर आप गर्ल हो तो हिमांशी लिखोगे। एक नाम लिखना है, एक चीज़ ध्यान रखना, दोनों नाम मत लिख के चले आना, ठीक है। तो ये चीज़ सभी लोग ध्यान रखेंगे, राइट दोस्तों। तो आई होप आप सभी को बढ़िया तरीके से समझ में आया होगा कि इस तरह का अगर टॉप, कोई टॉपिक आता है आपके एग्जाम में तो आप उसको कैसे लिखोगे, कैसे बेस्ट पॉसिबल वे में लिख सकते हो, राइट। तो इसी तरह से आप बाकी के टॉपिक्स भी तैयार कर लेना। इसकी पूरी प्लेलिस्ट को जरूर देख लेना, सारे मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में। साथ ही साथ ऐसे की प्लेलिस्ट देख लेना, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, राइट। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करिएगा इस वीडियो को, शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो, राइट फ्रेंड्स। और आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, इस पर आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स और क्लासेस की नोटिफिकेशन और एग्जाम से रिलेटेड भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, राइट। तो टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हो जो, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में भी मैं पिन कर दूंगा, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो, राइट फ्रेंड्स। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.